सूरत का बापू के नमक सत्याग्रह से बहुत गहरा नाता रहा है। सूरत के सैकड़ों सत्याग्रही तो बापू के साथ जुड़े ही थे, साथ में ये देश के उन पहले सेंटर्स में से एक था जहां दांडी मार्च से भी पहले नमक कानून का विरोध किया गया था। ये सूरत ने किया था। सूरत ने गांधी जी के मूल्यों को हमेशा से सम्मान दिया। स्वच्छता हो, स्वावलंबन हो या फिर स्वदेशी, गांधी जी के दर्शन को सूरत ने जमीन पर उतारा है। और मुझे खुशी है, मैं देख रहा हूं धवल की पूरी टीम, धवल मुझे मिला था दिल्ली में, इन सारे नौजवान, कोई इंजीनियर है, कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट है, कोई शिक्षक है, कोई व्यापारी है, मन में ठान लिए सफाई का काम करेंगे और उन्होंने सफाई के लिए अपने आप को समर्पित किया है। मैं इन सभी नौजवानों को बधाई देता हूं। आज हीरे और कपड़े के साथ साथ अनेक छोटे छोटे उद्योगों से मेक इन india को यह शहर सशक्त कर रहा है। साथियों, सूरत की स्पिरिट को और मजबूती देने के लिए आज सैकड़ों करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन और शिलान्यास किया गया है। इसमें सूरत एयरपोर्ट का विस्तारीकरण तो है ही, साथ में शहर को स्मार्ट बनाने के लिए दर्जनों प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन और शिलान्यास भी किया गया है। विकास से जुड़े इन सभी प्रोजेक्ट्स के लिए मैं सूरत वासियों को, हमारा हुर्ती भाइयों ने, आप सभी को बहुत बहुत बधाई। साथियों, हमारी सरकार देश में ईज ऑफ लिविंग और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की नई संस्कृति विकसित करने में जुटी है। इसके लिए देश में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास, कनेक्टिविटी के विकास पर बल, ये हमारी प्राथमिकताएं हैं। सूरत तो देश के उन शहरों में है जहां विश्व की सबसे तेजी से विकसित हो रही हमारी अर्थव्यवस्था में चार चांद लगाता है। हाल में आई एक अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्ट के बारे में हर सुरती जानता है, लेकिन शायद देशवासियों को पता नहीं होगा। और इस रिपोर्ट में कहा गया है कि आने वाले 10-15 वर्षों में दुनिया के सबसे तेजी से विकसित होने वाले टॉप 10 शहरों में, दुनिया के टॉप 10, ये सारे के सारे 10 हिंदुस्तान के हैं। और खुशी की बात है, इसमें भी सबसे टॉप पर, सबसे टॉप पर कौन है? सूरत को गर्व हो रहा है, सूरत को बधाई। यानी ये स्पष्ट है कि आने वाला समय सूरत का है, भारत के शहरों का है। ये सिर्फ भारत ही नहीं, पूरी दुनिया की आर्थिक गतिविधियों के सेंटर होने वाले हैं। यहां दुनिया भर से निवेश होने वाला है, व्यापार और कारोबार कई गुना बढ़ने वाला है, लाखों युवा साथियों को रोजगार के अवसर बनने वाले हैं।